असलाम वालेकुम वीवर्स मैं हूँ महरीन तन्वीर और आप देख रहे हैं मेरा यूटिप चैनल महरीन तन्वीर ये देखें आज हम आए हैं जायका हलीम सेंटर ये देखें यहाँ नीचे के एरिये में शायद लाइट नहीं थी इसलिए बहुत जादा अन्हेरा आ रहा था ये हमारी एंट्रेंस थी कुरंगी चार पर ही ये वाक्या है हलीम कराची जायका हलीम एंड बिरियानी सेंटर यहां तकरीबन हर चीज़ खाने की अवलेबिल है आप यहां से कुछ भी ओडर कर सकते हैं ये नीचे का हॉल है तकरीबन जो जैंट्स होते हैं शायद उनके लि है अबदुलबारी भी बैठ चुके हैं और उनके बाबा भी। बहुत साफ सुत्रा सा ये एरिया है ये देख आं बिलकुल साफ सुत्रा ना कोई मक्या वगेरा जिससे खाने में इनसान को थोड़ा सा जिजा खाए की नई ये तो गंदा सा एरिया है लेकर ये बिलकुल मैं भी शौक से खाती हूं, इनके बाबा भी शौक से खाते हैं, तो हम अकसर हलीम खाने के लिए इसी सेंटर का इंतखाब करते हैं, देखिया, बहुत सारे फैमली हॉल्स हैं, यहां पर, बहुत सारी टेबल्स लगी हुई हैं, यह इनके बाबा ने ओर्डर कर दिया है, और अ वीवन साथ आठ फैमिली एक साथ यहां बैठ सकती हैं यह देखें आप अबदुलबारी जांक जांक के देख रहे थे कि हम यहां क्यों आए हैं अबदुलबारी को खाने पीने का शौक नहीं है उन्होंने बस घूमने का शौक रखा हुआ है यहां पर भी उनके बाबन उनको बहुत मुश्किल से बिठाला है वरना वो बेठने वाली चीज नहीं है यहां हमारा हलीम आ चुका है यह देखें बहुत ही लजीज बहुत ही जायके में मज़ेदार इनके बाबा ने अपने लिए नान भी मंगवाई थी वो रोटी से का लेते हैं लेकिन मुझ से नहीं खा हां को टा रहे हैं हलाकि उन्होंने खाना नहीं आया क्योंकि मर्चे बहुत लगती हैं तो वो ये चीज़ें नहीं कहाते हैं लेखें बस उन्हें शौक है हर चीज में चम्छे चलाने का और यहां देखें हमारी प्लायर रिड़ी हो चुकी है यहां पर यह मैटेरियल विर उन्होंने खासी अच्छा दिया हुआ है हलीम के साथ, जिसस में लीमू है, प्याज है, सब चीजें हैं, अदरक है, हरा धनिया है, पोदीना है, यह देखे हैं, हरी मिर्चे जो शौक से खाता हूँ, वो खा सकता है, वे तो खाय नहीं खाती, इतने उस से, यह देखे हैं, इन मिर्चे आज चुकी है, इतने बुरे-बुरे से यह मुँ बना रहे हैं, क्योंकि यह मिर्चों का नहीं खाते हैं, हम इने अभी थोड़ी सी लिक्विड चीजें के लाते हैं, इनके बाबाने ने पानी पिलाया है, खाने में तो खेरी ड्रामे करते ही हैं, और यहां हमने एक पारसल भी लिया था अपने घरवालों के लिए, क्योंकि हम खुद खाएं और उन्हें ना खिलाएं, यह मुझे अच्छा नहीं लगता है, इसलिए हम अपने साथ एक पारसल जरूर लेते हैं, यह रिखें, यह हम लेकर अपने घर वापिस आ गए थे, उमीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, मेरी चैनल को लाइक करें, सबस्क्राइब करें, शेयर करें और साथ साथ कमेंट्स भी करते रहा करें, कराची जाय का हलीम सेंटर, जिसने भी हलीम खाना हों, वो इस सेंटर को जरूर ट्राइ करें, बहुत ही लजीज किसम का यहां हलीम है, बिर्यानी भी होती है लेकिन बिर्यानी इतनी खास नहीं लगती है, टेक कियर एंड अल्लाहाफेज